ओम ज्ञानत मिरांधस्य ज्ञानन जुन शलाकया चक्षूरन मिलितम येना तस्मई शेगुरुवे नमहा अरे कृष्णा भगवतीता ध्याय सात्वा श्लोक संथ्याट्वाइव मैं मूर्खों तो अलपग्यों के लिए कभी भी प्रकट नहीं हूँ उनके लिए तो मैं अपनी अंतरंगा शक्ति द्वारा अच्छा दित रहता हूँ अतवे नहीं जान पाते कि मैं अजन्मा हूँ अविनाशिय हूँ तो भगवान यहाँ पर कुछ पीछे के कुछ लोगों मैंने सुना कि इस प्रकार से भगवान देवताओं के पूजा को ज्यादा इंटेलिजन्स का काम नहीं मान रहे हैं त्यूंकि उनसे मिलने वाले फल टेंपरेरी हैं और इस प्रकार व्यक्ति भगवान को देख पाएगा यदि भगवान किसी देवताओं के विशेष में किसी व्यक्ति का विश्वास बना देंगे और खुद अपनी अंतरंगा शक्ती दौरा छुपे रहेंगे तो भगवान को हम कैसे जान पाएगे यह कोश्चन है कोई कह सकता है कि हमारी इसमें क्या गलती है जब भगवान ऐसा कर रहे हैं तो वास्ताव में भगवान ने ऐसे किता में कई शलोक में बताया कि मुझे कैसे प्राप्त किया जा सकता है हमें उन शलोकों पर मेडिडेट करना पड़ेगा वरना वही होगा जो इस लोगों को बताया गया कि भगवान के रहे हैं मैं मूर्खों तदा अलपग्यों के लिए कभी भी परकट नहीं होता हूँ यहां पर मूर्ख वक्ति वो नहीं है जिसने अपनी एजूकेशन में टॉप नहीं किया जिसने कोई बहुत बड़ी जाब नहीं करी जो बिजनिस में परफेक्ट नहीं हो पाया उस वक्ति को मूर्ख नहीं बोला जा रहा है उस वक्ति को अलपग्या नहीं बोला जा रहा है वास्तर में मूर्ख हुआ है जो इतना समझने के बाद भी सुनने के बाद भी भगवान के परती शरनागती नहीं करता है और इधर उधर कभी अपने बैंक बैलेंस पर विश्वास करता है कभी परीजनों पर विश्वास करता है कभी अपनी पावर्स पर पॉलिटिकल पावर पर ट्रस्ट करता है और भगवान को शर्नागती नहीं करता है तो इसे लोगों के परती भगवान कभी भी परकट नहीं होंगे जो अपने पर अपनी शक्ती पर अपनी किसी भी शक्ती पर ज्यादा ट्रस्ट करता है और भगवान की शर्णागति नहीं करता है तो भगवान उसके लिए अपनी अंतरंगा शक्ति तो भगवान की अंतरंगा शक्ति जो माया शक्ति है वो बड़ी पावशूल है देवी एशी गुना मही, मम माया, दुरत्या कृष्णा सेज की ये अंकॉनकरेबल है कोई वेक्ति संदार में इसको जीत नहीं पाया है हम देखते हैं कि माया के पास बहुत सारी हतियार है वो किसी वेक्ति को कई तरीके से घुमा सकती है तो हम देखते हैं कि कोई वेक्ति कई बार अपने रूप के पीछे पागल जाता है कई बार कोई वेक्ति अपने बल अपने फिजिकल पावर के शाथ ऐसा हो सकता है और ऐसे कई कारण हो सकते हैं आदमी को भेकाने के हमने एक बार आपको कटा सुना ही थी एक वेक्ति था जो कि एक संथ ता और उसके पास में वो बहुत तपस्वी था और तपस्या कर रहा था. तो उसके पास में आचानक से एक बाज इंडर गहरा जाते हैं कि ये अगर इंडर की डदी पर आ गया तो क्या होगा? तो ओ Nap क्या है? उसको आपनी आते हैं, थोड़ी देर में वो तलवार को जब उठाते हैं तो नहीं लगता है कि कुछ तो है और उसको चलाते हैं और ऐसे चलाते हैं तो पूरा पेड़ कटके नीचे गर जाता है और फिर वो दूसरी तरफ चलाते हैं दूसरा पेड़ गर जाता है इस परकार वो चलाते चलाते चलात पी थे और उसके सामने मेन का आई तो सारी तबस्या भंग होगी तो माया के पास बहुत सारे हतियार हैं जिससे कि वह हम इसको हरा सकती है इक वेक्टी को इसलिए कहते हैं कि मम माया दुद्द्ध्या इसलिए कि मूर्खों अलपग्यों के लिए कभी प्रकटने होता है ऐसे कुछ लोकों में हमने देखा कि मूझ कौन है तो हमने समझ़ा मुर्ख वो वेक्टी है जो वेक्टी टेंपरेरी बैनिफिट्स के लिए इधर-अधर यहाँ तो खूभ weekend करता है थे मैं नास्तिक है सोचता है कि में कमाँगा, मैं खाँगा, मैं इंज्यॉय करणगा यह ऐसा हो सकता है कि जो देवताओं के पाश जाता हौ और इन चीजों के डिमान करता हो यह ऐसा है कि जो निराकारवादी है जो भगवान के सरूप को नहीं मनता तो ये सारे ही लोग के परकार के अलपक हैं मुर्ख हैं उनके सामने भगवान अपनी माया चक्ती तवरा अच्छादित रहते हैं यानि कि कभी उनको ये रिलाइजेशन ही नहीं आती कि भगवान को जानना भी चाहिए वो अपने इनी डिमांड्स और इन डिमांड्स को पूरा करने के लिए हमेशा डूबे रहते हैं वेस्ट रहते हैं कभी नहीं सोच पाते कि जिग्यासा नहीं कर पाते कि मैं कौन हूँ मैं संसार में क्यूं आया हूँ व्यक्ति मरता क्यूं है इनको प्रश्ट नहीं उसके दिमाग में आएंगे और भगवान सामने ही होंगे ऐसी कितनी सिचुशन है आपने देखा कि शिशुपाल भी वहीं पर था और भीच में पितामा भी वहीं थे राजसुय यग्य होना था यह डिसकस हो रहा था कि किसकी अगर पूजा की जाए भीच में पितामा ने बोला कि कृष्ण नहीं पर परमेश्वर है अब भीच में पितामा कितने सीनियर वेक्ति थे उनका कोई अगर पूजनी है तो केवल कृष्ण है और शिशुपाल ने गा यह गौाला पूजनी है जिसकी जात का पता नहीं कि शत्री है या वैश्य है क्या यह तो पता ही नहीं है और बोलता क्या बोलता क्या बोलता क्या कितने बुराई यह निकाल दी वहीं पर बैठे बैठे देखिए एक वेक्ति देख पा रहे हैं कि यह इश्वर है और दूसरा वेक्ति नहीं देख प भगवान की बड़ी किरपा है आदें क्या किरपा है बच गया शर फूट जात अभी मर जाता को कुछ नहीं है सब भक्वास करली तो जल चड़ाई था कली तो तो यह किया था तो जो भक्त होता है उसकी different होती है तो वो देख पाते हैं इसलिए चुलोग आता है प्रेमान जुना चरिता भक्ति भी लोचनेना हमारे आँखों में प्रेम का अंजन विश्वास का अंजन लगा होता है तब हम भगवान के दर्शन कर पाते हैं उनकी हस्तक्षेप हमारे जीवन में महसूस कर पाते हैं क्योंकि मेरे साथ जो भी हुआ उसके कर्मों का कारण मैं ही था तो इसलिए हमां बता रहे हैं कि ऐसे अलपक्य मूर्खों के सामने भगवान कभी परकट नहीं होते हैं अपनी असली रूप में वह तो भगवान तो उनको प्रलोभन देके ही इतर-उतर साइड कर देते हैं प्रलोभन जैसे मैंने बताया किसी सुंदर पती या सुंदर पतनी का प्रलोभन धन का प्रलोभन ग्यान का प्रलोभन और एक्ति पूरे जिंदगी उसी में लगा रहा था हम देखते हैं बहुत सारे बुद्धी जीवी यह कई बार बहुत बड़े कवी हैं या बहुत बड वाले वेक्टीव cricket होते हें कई लोग उन्हें जानते हैं रोज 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 अनने चीफ गेस्ट बनाते हैं कहीं पर कुछ करके बुलाया जा रहा है तो जारे हैं यहाँ पर गिफ्ट दे रहे और इस इल्यूज़न में वो पूरा जीवन बिता रहे हैं कि to totally unaware कि क्या चल रहा है कि मैं कौन हूँ क्या चल रहा है क्या नई चल रहा है तो इस परकार बता रहा है कि अलपकुर के लिए मैं कभी परकट नहीं होता इसके लिए तो हमें शरणागती करना पढ़ेगा जुखना पढ़ेगा हमें अपनी पोजिशन से नीच आने पड़ेगा हमें सोचना पड़ेगा आप वो भगवान है हम दास हैं तब हमारे सामने भगवान परकट होंगे भीच में पितामा की जैसे हम पोजिशन बता रहे हैं कि कितने पावर्फू लगती जो आज तक किसी से युद्ध में नहीं आ हो रहा था संसार में भगवान को 125 पर शुए थे और भीच में पतामा की उमर सोचिए क्या उमर थी उनकी मैं हूं यहां सबसे बड़ा मेरी पुझा वह व्यक्ति कह रहा है वह व्रिद्ध व्यक्ति कह रहा है तो इसलिए जब हम अपनी कई बार हम कहते हैं हम सबसे सीनियर ह भगते हैं सबसे अमीर हैं जो भी है हमें सुपीरियोरिटी कॉंप्लेक्स अक्सर हो जाता है जो कि हमें जुकने नहीं देता और जिस कारण हम भगवान को पहचान नहीं पाते तो वह बता रहे हैं उसके सामने भगवान हम ही शाच छुपे रहेंगे अता वह नहीं जान पा वो तो आ रहे हैं और जा रहे हैं वो पैदा नहीं हो रहे हैं पैदा शरीर होता है भगवान का शरीर नहीं है वो सचिदानन शरीर है दिव्वे शरीर है हमारे जैसा शरीर नहीं है इसलिए हम बता रहे हैं कि यदि भगवान को समझना है तो भगवान की किरपा के मिनना नहीं समस्थते उनकी किरपाप मिले कि जब हम उनके परती शरणागत होंगे जब हम उनके गुरू और भगतों के परती शरणागत होंगे तब भगवान अपने आपको रिवील करेंगे हम भगवान के विश्य में रिसर्च नहीं कर सकते हैं भगवान शर्द्धा का विश्या और ऐसा नहीं कि शर्द्धा करते रहे हैं इसको प्रैक्टिकल कैसे पता चले का कर के देखिए भगतों के जीवन से पूछिए वो बताएंगे कि हां मैंने भगवान को कैसे-कैसे महसूस किया अपने जीवन में तो ये वो विशा है इवन भातिक संसार में भी हम श्रदा ही रखते हैं इवन साइंस की किताबों में भी हम श्रदा ही रखते और यह परिवर्तन अगर भगवान द्वारा नहीं किया जा रहा है तो कैसे कौन कर रहा है इसको इतने दिव्य परिवर्तन एक चरह एक व्यक्ति जिसके बाद 40 रुपए थे वह चार हजार करोड या संतिंग डोंडों कितना बड़ा संसार में मंदिरों का एक गुरुप बना देवताओं के पास जाने के चक्कर में या निराकारी के होने के कारण तब भगवान कभी हमारे सामने रिवील नहीं होंगे और हम ऐसी भ्रहम में पूरा जीवन बता देंगे इसलिए भगवान कहते हैं मामेव ये प्रपध्यनते मायामिताम तरंतिते जो मेरी शर्ण में आ खारतना आँ इसलिए पार्ण क यहां में ब्रहम दिव्य रूप योग माया से आवरित है बद्वरण जोति की अंतरंगा शक्ति का काहारन दिखिये संमझें माया प्रथिस्ट्रा लाव्त को हमें पावर देदी हम इल्यूजन्ड हो ग deth हम पागल होगे हमें बल दे दी हम पागल होगे हमें ज्ञान दे दी हम पागल होगे तो यह होगी अंतरंगा यह होगी बहीरंगा शक्ति का आवरण बहीरंगा शक्ति का आवरण से कोई निकल भी जाता है यदि समझ जाता है कि यह संजार में सब नकली है जूट है उसके आप बरमजोती है आपकी अंतरंगा शक्ति है किरपया स्टेज को हटा लें क्योंकि यह है आपके सच्चितानंद विग्रे के दर्शन में बाधक है तो भगवान का क्या रूप है सच्चितानंद इटर्नल फुल अफ नॉलिज फुल अफ ब्लिस यह भगवान का असली कर रहा हूं आप किरपया अपनी माया को चाया योग माया है चाया महा माया हटाइए ताकि मैं आपके स्वरूप के दर्शन कर सकूँ तो यही मेरी भी आपसे प्रार्तना है कि प्रार्तना कीजिए और साधना कीजिए भगवान आवश्य ही मिलेंगे हरे कृष्णा श्रु अपनी कि जाइए भागा थिता गी जाइए